डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाऊंगा विंडो 10 के अंदर यूज़र सेटिंग कैसे करेंगे, पिक्चर वगैरह कैसे चेंज करेंगे, नेम कैसे रीनेम करेंगे और यूज़र नया कैसे बनाएंगे। अगर विंडो होम है तो वो आप इसके अंदर आप मैनेज सेटिंग के अंदर जाके नहीं कर सकते, local user and group create नहीं कर सकते आप। और अगर आपका प्रो यूज़र है विंडो 10 के अंदर तो आप ये फुल सेटिंग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको प्रो यूज़र की सेटिंग बता रहा हूँ। सबसे पहले आना है आपको कंट्रोल में, कंट्रोल पैनल में आगे यहाँ पे ऑप्शन आएगा User Account, तो कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस दिखेगा। यहाँ से आप चेंज योर अकाउंट नेम कर सकते हैं, बस आपको क्लिक करना है, यहाँ डालना है नेम, तो अकाउंट और करना है चेंज नेम, तो अकाउंट रीनेम हो जाएगा जो पहले से आपने क्रिएट कर रखा है, ठीक है। अब आपको करना है चेंज योर अकाउंट टाइप, ये बहुत अच्छा फीचर है। यहाँ पे अगर परमिशन दी हुई है आपको इसको एडमिनिस्ट्रेटर बनाना है तो इस पर क्लिक करना है। तो वैसे पहले से एडमिनिस्ट्रेटर है ये, और अगर एडमिनिस्ट्रेटर नहीं होता तो यहाँ पे आपको चेंज अकाउंट टाइप करते तो चेंज अकाउंट टाइप में ऑप्शन ये आपका यूज़र बन जाता है एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। और इसके अंदर मैंने जैसे ऑप्शन है मैनेज अदर अकाउंट, यहाँ पे कौन-कौन से अगर है अकाउंट तो आप उसको मैनेज कर सकते हो, बस क्लिक करना है, आप मैनेज कर सकते हो। मैनेज अनदर अकाउंट पे वापस आ गए, ठीक है। अगर ये जैसे ये सेटिंग आपको मिलेगी विंडो होम यूज़र के अंदर, विंडो 10 होम यूज़र के अंदर, तो आप यहाँ पे एक नया User Account यहीं से क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। या add someone else to this PC, या इस तरीके से विंडो ये ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको डालना है नेम, पासवर्ड डालना है और री एंटर करना है और नेक्स्ट करना है। जैसे मैं डाल देता हूँ test one two three four, one two three four password दे दिया मैंने। सिक्योरिटी क्वेश्चन देना चाहें दे दीजिए, नहीं देना चाहते the field is required, चलो एक तो देना पड़ेगा अपने को। जैसे मैं दे देता हूँ, ये दे देता हूँ मैं, इंडिया कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट सारी पढ़नी पड़ेगी, पैटर्न हम दे देते हैं, ए बी सी कर देता हूँ, आप जो भरना चाहे भर दीजिए, मैंने सिर्फ एक बार टेम्परेरी ए बी सी कर दिया है। नेक्स्ट विंडो कनेक्ट, ये देखिए टेस्ट User Account बन गया है, लोकल अकाउंट, ठीक है, ये बन गया है अकाउंट।
इसको बैक लेके वापस देखते हैं। ये देखिए आ गया, ये लोकल अकाउंट बन चुका है, पासवर्ड प्रोटेक्टेड है ये, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी बना सकते हैं नया अकाउंट इसी तरीके से। और आपको इनका कंट्रोल चेंज करना है, जैसे इस पर गए तो यहाँ से आप इसका कंट्रोल चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं कहता हूँ यहाँ पे always notify me when app try to install software और make changes to my computer, I make changes to window setting, तो ये आपको इसका लॉग बताएगा, ठीक है। ये सेटिंग है। और नेवर नोटिफाई, तो ये आपको नोटिफाई नहीं करेगा जो User Account चाहे एप्लीकेशन इंस्टॉल करे चाहे ना इंस्टॉल करे, ठीक है। अब इसके अंदर देखिए मैनेज your condition में जाके यहाँ पे आप इसका यूज़र पासवर्ड सेव करा सकते हैं। और मैं आता हूँ वापस User Account में, Create a password reset disk बना सकते हैं आप। जैसे मैंने पेन ड्राइव लगा रखी है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे बस पेन ड्राइव लगा के आप Create ए डिस्क भी बना सकते हैं। अगर आप पासवर्ड भूल जाए तो इसका फुल video मैं बना के दूंगा अलग अलग video के अंदर। और आपकी जो फाइल है इनक्रिप्शन सर्टिफिकेशन लगाना है तो यहाँ से भी आप बना सकते हैं यूज़ this certificate किसी फाइल के अंदर। और इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये है Windows 10 का होम यूज़र सेटिंग। और मैं आपको दिखाता हूँ प्रो कैसे यूज़ करते हैं। मैनेज में गए, यहाँ पे देखिए local user and groups, user में आएंगे और यहाँ राइट क्लिक करके न्यू यूज़र नाम डाल दीजिए। जैसे मैं डाल देता हूँ टेस्ट वन, मैंने डाल दिया one two three four, one two three four. यहाँ पे देखिए user must change never password at next login. अगर इस पर चेक है और ये one two three four password login करता है तो वो वापस इसका पासवर्ड पूछेगा भाई क्या रखना है उसको, तो जो भी पासवर्ड रखेगा तो उसको सेव करवा सकते हैं। अगर आपको नहीं रखना, आपको यहाँ पे लगाना है user can not change password. आप जो यूज़र है वो लॉगिन करे वन टू थ्री फोर से लॉगिन, वो चेंज नहीं कर पाए तो वो पासवर्ड चेंज नहीं करेगा। और पासवर्ड नेवर एक्सपायर, ये पासवर्ड कभी एक्सपायर नहीं होगा। अगर यहाँ पे आप डिसेबल कर देंगे तो वो यूज़र डिसेबल हो जाएगा, वो यूज़र उसको दिखेगा ही नहीं। तो इस तरीके से आप इसको Create कर सकते हैं। ये देखिए टेस्ट वन बन चुका है। मैं इसके आता हूँ प्रॉपर्टीज़ में, यहाँ पे आके इसके आप मेंबर ऑफ में जाके इसको राइट दे सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट बना सकते हैं यहाँ से। ये देखिए आपको बस ओके करना है, वो एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यूज़र सेटिंग कर सकते हैं। और एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको, मैं आया कंट्रोल पे, यूज़र पे, जैसे ये यूज़र अकाउंट है, ठीक है। अगर आपको अपने यूज़र अकाउंट में पिक्चर लगानी है तो आना है आपको make changes to my account in PC. यहाँ पे दो ऑप्शन होंगे। अगर आपने अपने अकाउंट लॉगिन कर रखा है, जैसे मेल आईडी हो या माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट, तो जो भी पिक्चर आपने वहाँ लगी वो यहाँ शो हो जाएगी। अगर नहीं, आप चाहते हैं मुझे लोकल पीसी से चाहिए, तो इसमें दो ऑप्शन है। एक है कैमरा, जो आपका वेब कैमरा है वो ओपन हो जाएगा, उससे आप फ़ोटो क्लिक करके सेव कर सकते हैं। और आप कहते हैं नहीं मुझे ब्राउज़ करवानी है पिक्चर, तो ब्राउज़ में आना है सिंपली, जहाँ पे भी आपकी पिक्चर हो वो आप पिक्चर ले लेना और बस आपको पिक्चर लगा देनी है, वो यहाँ पे आ जाएगी। ये देखिए आ गई। अब मैं इसको हटा के देखता हूँ, ये देखिए मेरी यहाँ पे पिक्चर आ गई है। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Okay, thanks for watching.